हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं यूपी फार्मासिस्ट एनएचएम की जो वैकेंसी आई है, इस एनएचएम की वैकेंसी के लिए जो एग्जाम होने वाला है उस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो Human Anatomy and Physiology के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज करने वाले हैं और उस एमसीक्यूज के साथ साथ हम लोग कई सारे कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि उसके एक्सप्लेनेशन को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि एक्सप्लेनेशन से बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। चलिए, और यदि आप एनएचएम की वैकेंसी की प्रॉपर वे में तैयारी करना चाहते हैं तो वो भी मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप तैयारी कर पाएंगे। वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। ठीक है, चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग अपने फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the blood is propelled to lungs for oxygen through. ध्यान से देखिएगा, blood is propelled to lungs for oxygen through. जो ब्लड है हमारे हार्ट से जो प्रोपेल किया जाता है लंग्स के पास ऑक्सीजन के लिए, वो किस चैम्बर से? तो आपको पता है कि हमारा जो हार्ट है, हार्ट अगर इस हार्ट का ह्यूमन हार्ट का स्ट्रक्चर बनाया जाए तो ह्यूमन हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं? फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है ह्यूमन हार्ट, है ना। इसको क्या कहते हैं हम लोग, इधर वाले को राइट एट्रियम, ये क्या हुआ राइट वेंट्रिकल, ये हुआ left atrium and left ventricle. जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा होगा, अगर इस इमेज की बात करें तो ये हमारा राइट एट्रियम हो जाएगा, ये हमारा राइट वेंट्रिकल हो जाएगा, ये हमारा लेफ्ट एट्रियम हो जाएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल हो जाएगा। ठीक है, और इतना तो आपको बता दूं कि हार्ट में राइट साइड में चाहे वो एट्रियम हो या वेंट्रिकल हो, उसमें इम्प्योर ब्लड होता है। इम्प्योर ब्लड कहने का मतलब वह डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, जैसे कि डायग्राम में ब्लू कलर से दिखाया हुआ है, इसका मतलब उसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि the blood is propelled to lungs for oxygen. Oxygen के लिए ब्लड को प्रोपेल करना है, मतलब क्या है कि वो ब्लड क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तभी तो उसको ऑक्सीजन चाहिए। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को क्या करते हैं हम लोग, लंग्स के पास भेजते हैं। देन लंग्स उसको क्या करता है, लंग्स क्या करता है उसको, वहाँ पे सेलुलर रेस्पिरेशन होता है, माने गैसियस एक्सचेंज होता है, पता है ना आपको। गैसियस एक्सचेंज होने के दौरान O2 अंदर आता है, CO2 बाहर चला जाता है, देन वो फिर हमारे हार्ट में फिर से ब्लड आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है जो कि आपको समझना होगा, देन आप बना पाएंगे क्वेश्चन। देखिए ये हमारा लंग्स है, ये क्या हमारा लंग्स है, ये हमारा ह्यूमन हार्ट है। सबसे पहले जो डी, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है हमारा इस तरीके से आता है राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से फिर राइट वेंट्रिकल में जाता है, फिर राइट वेंट्रिकल से जो ये आर्टरी, इसका नाम इधर से ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू किस में जाता है, लंग्स में जाता है। किस में जाता है, लंग्स में। और यही लंग्स में क्या होता है, ऑक्सीजन हमारे ब्लड में क्या हो जाता है, मिक्स हो जाता है। और जब ऑक्सीजन मिक्स हो जाता है तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर किस में आता है, लेफ्ट एट्रियम में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल के थ्रू वो ब्लड कहाँ चल जाता है, पूरे बॉडी में ट्रांसफर हो जाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, blood is propelled to lungs फॉर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के लिए ब्लड को जो प्रोपेल किया गया कहाँ से किया गया, यहाँ से ना, लंग्स के पास भेजा गया, तो यहाँ से किया गया, तो मतलब आंसर क्या हो जाएगा, राइट वेंट्रिकल। क्या हो जाएगा आंसर, राइट वेंट्रिकल। तो ये जो सर्कुलेशन है वो ध्यान से रखिएगा, अगर सर्कुलेशन आपको ध्यान में रहेगा तो इस तरीके से क्वेश्चन घुमाया जाता है कि लंग्स से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो हार्ट के किस चैम्बर में रिसीव करा जाता है, तो लेफ्ट एट्रियम में। तो इस तरीके से आप सीक्वेंस याद रखेंगे कि सबसे पहले जो वेना कावा है, वेना कावा से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आता है, राइट एट्रियम के बाद ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाता है, फिर राइट वेंट्रिकल से ब्लड को प्रोपेल किया जाता है कहां पे, लंग्स के पास, किस लिए, ऑक्सीजन के लिए। जब ऑक्सीजन उस ब्लड को मिल जाता है तो वो फिर पल्मोनरी वेन के थ्रू राइट लेफ्ट एट्रियम में आता है, देन लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है, देन लेफ्ट वेंट्रिकल के थ्रू ऑर्टा के थ्रू पूरे बॉडी में ट्रांसफर हो जाता है ब्लड, ठीक है। तो इस तरीके से क्या चलता है, सर्कुलेशन चलता है, ओके। तो आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, mast cell are responsible for release of. Mast cell किस चीज के लिए रिलीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो हिस्टामिन के लिए। किसके लिए, हिस्टामिन के लिए। देखिए जो मास्ट सेल है एक तरीके से हमारा जो भी हमारे बॉडी में यदि कोई भी पैथोजन अटैक करता है, कोई भी बैक्टीरिया या फिर आ, आ, कोई भी बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी पर अटैक करता है, तो हमारे बॉडी में जो इम्यून रिस्पॉन्स होता है, हमारे इम्यून सिस्टम जो रिस्पॉन्स करती है, वो इम्यून रिस्पॉन्स को स्टिमुलेशन का काम कौन करता है एक तरीके से, तो मास्ट सेल करता है। किस कैसे करता है, तो मास्ट सेल हिस्टामिन रिलीज करता है। क्या करता है, हिस्टामिन रिलीज करता है, और उस एरिया में एक तरीके से इन्फ्लामेशन हो जाता है। तो इन्फ्लामेशन का कारण भी क्या होता है, हिस्टामिन होता है। तो मास्ट सेल किसके रिलीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, हिस्टामिन के लिए, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं the number of teeth in child's mouth. Child के माउथ में नंबर ऑफ टीथ क्या है, तो नंबर ऑफ टीथ कैसे ध्यान रखेंगे, ये ऐसे तो आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं कि बच्चे के मुंह में जो नंबर ऑफ टीथ होता है वो 20 होता है, और एडल्ट के जो मुंह में होता है, एडल्ट के जो माउथ में होता है टीथ वो 32 होता है, ठीक है। लेकिन आपको फॉर्मूला याद रखना होता है, डेंटल फॉर्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो डेंटल फॉर्मूला चाइल्ड के लिए ध्यान रखना है, किसके लिए, चाइल्ड के लिए अलग से और एडल्ट के लिए अलग से, ठीक है। तो चाइल्ड के लिए क्या होता है भैया, तो डेंटल फार्मूला जो किस तरीके से ना किया जाता है, आई सी पी एम, पता होगा दांत चार प्रकार के होते हैं, incisor, canine, premolar and molar. तो वही चीजें यहाँ पे लिखा है आई सी पी एम, उसके नीचे उसका नंबर लिखेंगे। इसका ट्रिक होता है इक्कीस जीरो दो बटे इक्कीस जीरो दो। ध्यान रखिएगा डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है डेंटल फार्मूला ऑफ चाइल्ड, तो आपको याद रखना है इक्कीस जीरो दो बटे इक्कीस जीरो दो। अब एडल्ट के लिए इधर नहीं दिख रहा होगा, मैं नीचे लिख देता हूँ। एडल्ट के लिए जो होता है डेंटल फार्मूला वो क्या होता है, इक्कीस तेईस, इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, और यहाँ पे सीक्वेंस वही होता है I C P M, incisor, canine, premolar, molar, ठीक है। तो एडल्ट के लिए जो डेंटल फार्मूला क्या होता है, इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस। चाइल्ड के लिए कितना होता है डेंटल फार्मूला, इक्कीस जीरो दो बटे इक्कीस जीरो दो, प्लस चाइल्ड्स में टोटल दांत कितने होते हैं 20, और ये एडल्ट में टोटल दांत कितने होते हैं 32। लेकिन ये डेंटल फार्मूला से भी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, पता है कैसे, चलिए मैं करके दिखाऊं, थोड़ा सा आपको मैं दिखाता हूं करके, थोड़ा यहाँ कॉन्सेप्ट है जो कि आपको समझना चाहिए।
क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। तो देखिए जो ये डेंटल फॉर्मूला बनता है, जैसा कि आपको एक डायग्राम दिख रहा होगा, इस डायग्राम में अपर जॉ, ये अपर हाफ जॉ, ये अपर इधर हो गया हाफ है ना, इधर अलग हाफ हो गया। तो इस हाफ में देख रहे हैं, दिख रहा होगा इंसीजर है, फिर कैनाइन है, फिर प्रीमोलर है, उसके बाद मोलर है, है ना। तो इंसीजर कितना है, दो गो है, कैनाइन कितना है, एक है, फिर प्रीमोलर कितना है, दो गो है, मोलर कितना है, तीन है। तो देखिए इक्कीस तेईस बन गया ना, वही चीज़ है इक्कीस तेईस दो एक दो तीन। इसका मतलब है अपर हाफ जो में ऊपरा जबड़ा जो है ऊपर आधा में इस तरीके से फॉर्मूला लिखा गया दो एक दो तीन। तो ऊपर पूरे नीचे अगर जो ये जो है नीचे वाला, तो नीचे का आधा में ये इक्कीस तेईस है, इक्कीस तेईस है, तो इसको अगर पूरा करना है तो इंटू टू करना होगा, आधा इधर आधा इधर, तो इधर कितना हो जाएगा जोड़िए तो दो एक तीन दो पाँच तीन आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दांत नीचे हो गया मेरा। अब उसी तरीके से ऊपर भी होता है सेम इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, आधा में अगर आठ गो है तो आधा आधा पूरा हो जाएगा कितना सोलह, तो इंटू टू, तो इधर भी हो जाएगा सोलह, ऊपर सोलह नीचे सोलह, तो कितना हो गया टोटल दांत बत्तीस। इस तरीके से हमारा कैलकुलेट हो गया। अब चाइल्ड में भी कैलकुलेट करके दिखाते हैं, तो चाइल्ड में भैया क्या प्रेजेंट नहीं होता है, प्रीमोलर प्रेजेंट नहीं होता है। ये भी क्वेश्चन आता है कि चाइल्ड के माउथ में कौन सा ऐसा दांत है जो कि प्रेजेंट ही नहीं होता है, वो प्रीमोलर। क्यों? क्योंकि प्रीमोलर के देखिए नीचे क्या है, जीरो लिखा हुआ है, समझे। तो यहाँ पे कैसे गिनेंगे, तो इसमें भी अपर हाफ जो है, तो अगर अपर हाफ जो है तो फुल जॉ करने के लिए इंटू टू करेंगे तो दो एक तीन दो पाँच, पाँच दो नहीं दस, इधर दस हो गया। उसी तरह दो एक तीन दो पाँच, पाँच दो नहीं दस, तो टोटल हो गया दस दस, कितना दांत, ट्वेंटी दांत। तो दस ऊपर दांत दस नीचे दांत, तो, तो ट्वेंटी दांत हो गया चाइल्ड में, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि टीथ अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप इतना डायरेक्ट याद रख लीजिए जो क्वेश्चन बनने का है कि चाइल्ड के माउथ में जो नंबर ऑफ टीथ होता है वो कितना होता है बीस, एडल्ट के मुँह में कितना दांत होता है थर्टी टू, एडल्ट का जो डेंटल फार्मूला वो क्या है इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, चाइल्ड का डेंटल फार्मूला वो क्या है इक्कीस जीरो दो बटे इक्कीस जीरो दो। इतना ध्यान रखेंगे तो आपका क्वेश्चन काम चलने लायक बन जाएगा, ठीक है। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके लिए मैंने पहले से ही नोट किया है कुछ कुछ। देखिए जो लिम्फेटिक टिश्यू है are concerned with, lymphatic tissue से रिलेटेड कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो जो लिम्फेट लिम्फेटिक टिश्यू है उसमें क्या आता है, इससे ये ये किससे रिलेटेड है, लिम्फ से रिलेटेड है। और पता है लिम्फ का काम क्या होता है, हमारे बॉडी में इम्यून सिस्टम का काम करता है ना लिम्फ। लिम्फ में डब्ल्यूबीसी का मात्रा बहुत ज़्यादा होता है, तो डब्ल्यूबीसी क्या हमारे शरीर के लिए इम्यून रिस्पॉन्स का काम करता है, तो लिम्फ वो क्या है, इम्यून रिस्पॉन्स का काम करता है। तो लिम्फ से, लिम्फ टिश्यू से कंसर्न वही ऑर्गन्स होंगे जो कि इम्यूनिटी से रिलेटेड लेना देना रखते हैं। जैसे कि वो ध्यान रखना आपको, स्प्लीन हो गया, बोन मैरो हो गया, थाइमस हो गया, लिम्फ नोड्स हो गया, लिम्फेटिक वेसल्स हो गया, इतने सारे चीज़ हैं जो लिम्फेटिक टिश्यू से कंसर्न है। क्या क्या, Spleen, bone marrow, thymus, lymph node, lymph vessels. ठीक है, तो इसमें से कोई भी ऑप्शन मिलेगा आपको टिक करना है। यहाँ पे हमारा क्या ऑप्शन मिल रहा है? स्प्लीन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? स्प्लीन। और स्प्लीन को क्या कहते हैं? ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी। क्या कहते हैं? Graveyard of RBC. ग्रेवयार्ड मतलब क्या होता है? कब्रिस्तान। आरबीसी का कब्रगाह कहा जाता है। मतलब आरबीसी जो मर जाता है वो कहाँ पे जाके डिस्ट्रॉय होता है? स्प्लीन में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। Colon is related to, colon किससे रिलेटेड है? तो लार्ज इंटेस्टाइन यदि आप देखेंगे तो ये डायग्राम किस चीज़ का है? लार्ज इंटेस्टाइन का। किसका? Large intestine. तो लार्ज इंटेस्टाइन में ही कोलोन होता है। कैसे? देखिए लार्ज इंटेस्टाइन को तीन पार्ट्स में बांटा जाता है। एक होता है सीकम, दूसरा होता है कोलन, तीसरा होता है रेक्टम। क्या क्या? सीकम, कोलन एंड रेक्टम। क्या क्या? सीकम, कोलन एंड रेक्टम। लेकिन जो कोलन है उसको फिर अलग से चार पार्ट्स में बांटा जाता है। ठीक है, तो जो यहाँ पे ये पार्ट हो गया सीकम, ये पूरा हो गया कोलन, देखिए ये पूरा हो गया कोलन और ये पूरा हो गया क्या? रेक्टम, पर्पल वाला रेक्टम हो गया। लेकिन जो कोलन इतना बड़ा है, इस कोलन को तीन चार पार्ट्स में बांटा गया। ऊपर यदि चढ़ रहा है तो असेंडिंग कोलन, अगर इस तरीके से ट्रांसवर्स हो गया तो ट्रांसवर्स कोलन, फिर अगर नीचे गिर रहा है तो डिसेंडिंग कोलन, और थोड़ा सा सिग्मॉइड कर्व है तो सिग्मॉइड कोलन। चार प्रकार के कोलन हो गए और उसके बाद रेक्टम। तो समझ रहे हैं ना? तो लार्ज इंटेस्टाइन का कितना पार्ट होता है? तीन part, caecum, colon and rectum. फिर कोलन का कितना पार्ट होता है? चार पार्ट। बताइए मेरे साथ, बोलिए। सबसे पहला क्या होता है? Ascending colon, transverse colon, descending colon and sigmoid colon, उसके बाद रेक्टम। तो जो कोलन वर्ड है वो किससे रिलेटेड है भैया? तो लार्ज इंटेस्टाइन से रिलेटेड है। बताइए डुओडेनम किससे रिलेटेड है? स्मॉल इंटेस्टाइन से, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन का तीन पार्ट होता है ना, डुओडेनम, जेजुनम एंड इलियम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Nephritis is a disease occurs in, nephritis एक डिजीज है जो कि किसमें देखने को मिलेगा? तो नेफ्राइटिस, देखिए ध्यान रखिएगा, आइटिस वर्ड लिखा हुआ है मतलब वहां पे इन्फेक्शन हो रहा है, और नेफ्राई मतलब नेफ्रॉन में इन्फेक्शन हुआ है। किसमें? नेफ्रॉन में। और नेफ्रॉन किसमें पाया जाता है? किडनी में, क्योंकि नेफ्रॉन को ही किडनी का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Nephritis is a disease occurs in kidney. Nephritis जो डिजीज है वो किसमें पाया जाता है? किडनी में पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Addison's disease is related to. Addison disease एक एंडोक्राइन डिसऑर्डर है। क्या है? एंडोक्राइन डिसऑर्डर है। जैसे कि एड्रिनल ग्लैंड आप देखे होंगे, एड्रिनल ग्लैंड को क्या कहा जाता है? कैप ऑफ द किडनी कहा जाता है। ये हमारा किडनी है, क्या किडनी के ऊपर एक प्रकार से ग्लैंड पाया जाता है जिसको हम लोग एड्रिनल ग्लैंड कहते हैं। इसको थोड़ा सा जूम करके देखेंगे तो ये इस प्रकार का ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर होता है। उसमें अंदर का जो एरिया है उसको हम लोग एड्रिनल मेडुला कहते हैं। क्या कहते हैं? एड्रिनल मेडुला कहते हैं। और जो बाहर वाला एरिया है उसको हम लोग क्या कह देंगे? एड्रिनल एड्रिनल कॉर्टेक्स कह देंगे। क्या कह देंगे? एड्रिनल कॉर्टेक्स। तो एड्रिनल कॉर्टेक्स से कुछ हार्मोन्स रिलीज होते हैं, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एंड मिनरलोकॉर्टिकॉइड। तो यही दोनों हार्मोन का काम क्या होता है कि बॉडी में बहुत ज़्यादा ग्लूकोज और मिनरल्स का मात्रा मेंटेन करके रखते हैं। ठीक है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड एंड मिनरलोकॉर्टिकॉइड। तो यही चीज़ के मेनली क्या एड्रिनल कॉर्टेक्स का जो सिक्रेशन होता है वो कम पड़ जाता है, जिस कारण से क्या हो जाता है, एडिसन्स डिजीज होता है। क्या होता है, एडिसन्स डिजीज होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन क्या क्या है आपके पास। Addison's disease is related to thyroid gland, नहीं जी, पैराथायराइड ग्लैंड नहीं जी, एड्रिनल ग्लैंड, हाँ एड्रिनल ग्लैंड से रिलेटेड है। क्यों? एड्रिनल ग्लैंड में भी किस पार्ट से, कॉर्टेक्स वाले पार्ट से। किससे? कॉर्टेक्स वाले पार्ट से। कॉर्टेक्स वाले पार्ट से कौन कौन से हार्मोन्स निकलते हैं, कुछ हार्मोन्स के नाम आप ध्यान रख लीजिए, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, मिनरलोकॉर्टिकॉइड और भी ईटीसी वगैरह होते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा ध्यान नहीं रखना है, ठीक है। तो कॉर्टेक्स का सिक्रेशन कम होता है, जिस कारण से एडिसन्स डिजीज होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, number of the movable bone in vertebral column is. Vertebral column क्या होता है? वर्टिब्रल कॉलम में मूवेबल बोन कितने होते हैं, याद है आपको, पता है क्या? देखिए वर्टिब्रल कॉलम होता क्या है, तो हमारे रीढ़ की हड्डी को वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा एक तरीके से जो ये हड्डी पाई जाती है इसको हम लोग क्या कहते हैं, रीढ़ की हड्डी यानी वर्टिब्रल कॉलम पाए जाते हैं। तो इसमें मूवेबल बोन कितने होते हैं? मूवेबल बोन, देखिए आप मोती का माला देखें, माला देखें, नेकलेस जिसमें कि मोती लगी रहती है, तो किस तरीके से एक छोटा छोटा मोती से मिलकर एक नेकलेस बनता है, उसी तरीके से बहुत सारे छोटे छोटे वर्टिब्रल बोन, छोटे छोटे वर्टिब्रल बोन से मिलकर के एक वर्टिब्रल कॉलम बनता है, ठीक है। उसको पांच भाग में हम लोग डिवाइड करते हैं। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और मैं समझा रहा हूँ आपको। पांच भाग में ये भी क्वेश्चन आएगा, वर्टिब्रल कॉलम को कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, फाइव पार्ट्स में, जो कि सर्वाइकल, सबसे ऊपर वाले को सर्वाइकल कहते हैं, जो कि कहाँ प्रेजेंट होता है, नेक वाले रीजन में। कहाँ? नेक वाले रीजन में, गर्दन के पास होता है, ठीक है। और ये कितना होता है इसका नंबर, सेवन। नंबर भी याद रखना है, कितना, सेवन। फिर थोरेसिक, ये कहाँ पे होता है, चेस्ट के पास होता है। हमारे चेस्ट के पास जो वर्टिब्रा है वो कितना होता है, ट्वेल्व होता है। कितना, ट्वेल्व। और यही वर्टिब्रा, यही चेस्ट थोरेसिक वर्टिब्रे से ही हमारा जो रिब्स है, पंजरा है, ये जो पसली होती है, सॉरी पसली जो हड्डी है रिब्स, वो जाके पीछे कनेक्ट होती है, ठीक है। और फिर लंबर रीजन जो कि हमारे बेली पार्ट में आता है, बेली मतलब हमारे पेट के पास जो रीजन है वो लंबर वाला रीजन है, इसमें कितना वर्टिब्रा होता है, पाँच। उसके बाद क्या आता है, पेल्विक रीजन में दो गो आता है, इसमें नहीं लिखा हुआ है, मैं लिख देता हूँ, सैक्रम, क्या, सैक्रम एंड कॉकिक्स, क्या, coccyx, C O C Y X, coccyx, sacrum and coccyx. जो सैक्रम होता है वो पांच बोन के, इधर से नहीं दिख रहा होगा, मैं इधर दिखा देता हूँ, इधर इधर दिखा देता हूँ। यहाँ जो पेल्विक में है वो sacrum, S A C R U M, sacrum and coccyx, coccyx. तो सैक्रम कितने बोन के फ्यूज होने से बनता है, फाइव बोन के फ्यूज होने से बनता है। और कॉकिक्स कितने बोन के फ्यूज होने से बनता है, फोर। तो टोटल वर्टिब्रल कॉलम देखिए, टोटल वर्टिब्रल कॉलम में कितने बोन हो गए टोटल, तो यहाँ पे बारह, सात, बारह, उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, और चौबीस और पाँच कितना हो गया उनतीस, और उनतीस चार कितना हो गया तैंतीस। लेकिन एक्चुअली में यहाँ पे क्या होता है, मैं बोल रहा हूँ ना, फ्यूज्ड होते हैं। क्या होते हैं, फ्यूज्ड होते हैं, मतलब ये मूवेबल नहीं होते, ये फ्यूज्ड होते हैं। तो यहाँ पे फ्यूज्ड होते हैं तो इसलिए इसको कितना गिना जाता है, एक, पांचों मिलाकर के एक बनता है, इधर भी पांचों मिला के एक बनता है। तो ऊपर में कितना हो गया, बारह सात उन्नीस पाँच चौबीस और दो छब्बीस। तो टोटल पूछा जाता है वर्टिब्रल बोन कितने पाए जाते हैं, तो 26 पाए जाते हैं। उसमें से मूवेबल कितने हैं, तो ऊपर वाला तीनों क्या है, मूवेबल है, लेकिन जो सैक्रम और कोकिक्स है वो क्या क्या है, फ्यूज्ड है, जिस कारण से मूव नहीं कर पाता है, तो ये फ्यूज्ड है तो ये कम हो जाएगा। कितना कम हो गया, दो कम हो गया, तो छब्बीस माइनस दो कर देंगे तो कितना हो गया टोटल चौबीस। तो चौबीस क्या होते हैं, मूवेबल, मूवेबल वर्टिब्रल कॉलम है, ठीक है, मूवेबल वर्टिब्रल बोन है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, चौबीस। क्लियर हुआ? इस स्लाइड से आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी कि जो हमारा वर्टिब्रल कॉलम है, ध्यान से रिकॉल कर लीजिए, मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। हमारा वर्टिब्रल कॉलम है जिसको पांच पार्ट्स में डिवाइड करें। सबसे पहला पार्ट है सर्वाइकल वर्टिब्रा, जिसमें कि सेवन वर्टिब्रल बोन होते हैं, नेक के पास होता है। उसके बाद हमारा thoracic vertebra, thoracic vertebra chest के रीजन के पास होता है, जिसमें कि ट्वेल्व, ट्वेल्व वर्टिब्रल बोन होते हैं। उसके बाद लंबर होता है जिसमें कि बेली के पास होता है हमारा, जिसमें कि फाइव वर्टिब्रल बोन होते हैं। उसके बाद पेल्विक रीजन में दो होता है, sacrum and coccyx. Sacrum पांच वर्टिब्रल बोन से फ्यूज्ड होकर के बना हुआ है और कॉकिक्स चार वर्टिब्रल बोन से फ्यूज्ड होकर बना हुआ है, लेकिन फ्यूज हो गया है तो इस कारण से एक एक गिनते हैं। तो ऊपर से कितना हो गया, उन्नीस, बारह सात उन्नीस, पाँच चौबीस और दो छब्बीस। तो टोटल वर्टिब्रल बोन होता छब्बीस है, लेकिन उसमें से मूवेबल कितना होता है भैया, दो को माइनस कर दीजिए तो चौबीस को क्या होता है, मूवेबल होता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है progesterone is secreted by. Progesterone किससे सिक्रेट किया जाता है, तो कॉर्पस ल्यूटियम से। किससे? कॉर्पस ल्यूटियम से। जैसे ये हमारा ओवरी है, यहाँ पे प्राइमरी प्राइमरी ओसाइट है, फिर धीरे धीरे सेकेंडरी ओसाइट हो जाता है, फिर धीरे धीरे इससे जब ओवम ओवम बाहर निकल जाता है, ये क्या है, ओवम है, मान लीजिए ओवम है, और ये क्या होता है, बाहर निकलता है, तो ये रप्चर हो जाता है। ग्राफियन फॉलिकल क्या हो जाता है, रप्चर हो जाता है। रप्चर होने के बाद जो स्ट्रक्चर बचता है वो इंडोक्राइन ग्लैंड के जैसा काम करता है। किसके जैसा? एंडोक्राइन ग्लैंड। और एंडोक्राइन ग्लैंड का काम क्या है, हार्मोन रिलीज करना। क्या काम है, हार्मोन रिलीज करना। तो ये जो कॉर्पस ल्यूटियम बन जाता है, क्या बन जाता है, कॉर्पस ल्यूटियम। कॉर्पस ल्यूटियम जो कि क्या करता है, कॉर्पस ल्यूटियम बन जाता है, जो कि क्या करता है भैया, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का सिक्रेशन करता है। किसका? प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का सिक्रेशन करता है। ठीक है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का सिक्रेशन कौन करता है, कॉर्पस ल्यूटियम करता है। क्लियर? तो आज का क्वेश्चन यहीं तक था। अब हम लोग बात करते हैं, यदि आप एनएचएम की वैकेंसी की तैयारी करना चाहते हैं तो Udit Pharmacy के, Udit Pharmacy नाम से प्ले स्टोर पर ऐप है, उस ऐप पर हम लोग आपके लिए एक बेस्ट कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि यूपी फार्मासिस्ट के लिए, जो आपके एनएचएम के थ्रू से जो आई वैकेंसी के लिए एग्जाम है उसके प्रॉप उसके लिए बेस्ट स्ट्रेटेजी में हम लोग तैयारी करवा रहे हैं। और लाइव क्लासेस प्रॉपर वे में चल रही है, प्लस रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं। हर एक सब्जेक्ट का जो भी सिलेबस है आपका, उस सिलेबस को एक नया टॉपिक दिया गया और उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी वीडियो लेक्चर्स बनाए गए हैं सारे अपलोडेड हैं। प्लस लाइव क्लासेस भी चल रही हैं, ई बुक पीडीएफ नोट्स आपको अवेलेबल कराया जा रहा है, सिलेबस वाइज एमसीक्यू टेस्ट कराया जा रहा है, मॉडल पेपर प्रैक्टिस कराएंगे, प्लस प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट आपको सिखाएंगे, किस चैप्टर पे कितने टाइम दीजिए, कौन सा सिलेबस को ज़्यादा पढ़ना है, जो कि आपका सिलेक्शन का चांसेस ज़्यादा बढ़ जाए। ठीक है, तो यदि आप हमारे साथ इसी तरीके से बेहतर वे में हर एक सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं तो आप क्या हमारे ऐप से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले क्या करना होगा, जो हमारा स्टेप वन है, आपको प्ले मोबाइल में जाइए, प्ले स्टोर पे जाइए, Udit Pharmacy सर्च कीजिए, देन ये हमारा ऐप का लोगो आ जाएगा, इंस्टॉल कर लीजिएगा, मोबाइल नंबर डालिए, ओटीपी डालिए, उसके बाद लॉगिन कर लीजिए, अपना नाम डाल के, ईमेल आईडी डाल के। ईमेल आईडी डालने के बाद अपना यहाँ पे क्या आ जाता है, स्टोर वाला ऑप्शन में जाइए। स्टोर वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको कोर्स मिल जाएगा यूपी फार्मासिस्ट एनएचएम नाम से, उस कोर्स को एनरोल कर लीजिए। उस कोर्स की प्राइसेस बहुत जल्द बढ़ने वाली है, तो आप लोग जल्दी से जल्दी जाइए और वहाँ पे कुछ डेमो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, आप विजिट कीजिए और उसके बाद अपनी पढ़ाई को, तैयारी को स्टार्ट करिए। ठीक है, चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ में, तब तक के लिए ओके बाय बाय, धन्यवाद।